हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का। तो आज के इस वीडियो में आपको LCM और HCF दोनों निकालना सिखाऊंगा, तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, आप बहुत ही अच्छे से सीख पाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको LCM निकालना सिखाता हूं, जिसे इंग्लिश में क्या लीस्ट कॉमन फैक्टर बोलते हैं। इसी चीज़ को हिंदी में क्या लासा बोलते हैं। लासा का पूरा नाम क्या है, लघुत्तम समापवर्त्य। तो आप लोग पहला प्रश्न देख रहे हैं, तो आपको दो प्रश्न दिए गए हुए हैं, दोनों प्रश्न आपको बताया जाएगा। यहाँ पर देखिए आपका पहला प्रश्न क्या कर रहा है कि पंद्रह और क्या बीस का आपको क्या LCM निकालना है। तो LCM कैसे निकाला जाता है, आप यहाँ पर पंद्रह और बीस बोला है तो आप यहाँ पर लिखिएगा क्या पंद्रह इस तरह से लिखेंगे और क्या आप बीस लिखेंगे। एक खड़ी पाही इस तरह से आप खींच दीजिएगा। अब आप एक पाही इस तरह से खींचेंगे। अब आपको क्या करना है, सबसे छोटी संख्या से इसमें भाग देना है। तो अगर हम दो से भाग देंगे तो पंद्रह नहीं कटेगा, तो कोई दिक्कत नहीं है, बीस क्या हो जाएगा, कट जाएगा। तो चलिए दो से भाग देते हैं। दो से भाग देंगे पंद्रह नहीं कटेगा, दो सत्य कितना होता है, चौदह ही होता है। तो जो नहीं कटेगा उसको ठीक उसी प्रकार से लिख देंगे। अब दो में बीस भाग दीजिए, दो दहम में कितना होता है, बीस होता है, तो दस यहाँ पर लिख देंगे। अब आप क्या करेंगे, अब देखिए दो से पंद्रह नहीं कटेगा, दस कट जाएगा, फिर दो से भाग देंगे। जब दो से भाग देंगे तो ये पंद्रह ही रहेगा क्योंकि कटेगा नहीं। दो से दस में भाग देंगे, दो पंचे कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए पंद्रह है, यहाँ पर पाँच है। अब आप क्या करेंगे, अब आप पाँच से भाग देंगे, अगर अगर पाँच से भाग देंगे तो पंद्रह भी कट जाएगा, आपका पाँच भी कट जाएगा, लेकिन पंद्रह जो है तीन से भी कटता है, तो यहाँ पर आप क्या तीन से काटेंगे, तीन पचे कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। यहाँ पर पाँच है तो यहाँ पर पाँच लिख देंगे क्योंकि तीन से पाँच नहीं कटेगा। अब देखिए पाँच से जो है पाँच बड़े आसानी से कट जाएगा, पाँच इक्के पाँच हो जाएगा, पाँच एक कम क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। जब भी नीचे इस तरह से आ जाए, सब कुछ कट जाए तो एक एक आता है, तब समझ लीजिएगा आपका सवाल जो है सॉल्व हो चुका है। अब आप क्या करेंगे, ये जो चीज़ें आई है यहाँ पर आप देख रहे हैं एक दो दो तीन पाँच, इन्हीं को आपको क्या ज़रूरत रहती है, क्या इन्हीं को आपको ज़रूरत है। तो आप क्या करेंगे, यही चीज़ यहाँ पर लिख लेंगे। क्या करेंगे, दो लिखेंगे, फिर इसके बाद गुणे का चिन्ह बनाएंगे, फिर ये वाला दो लिखेंगे यहाँ पर, फिर इसके बाद गुणे का चिन्ह बनाएंगे, फिर ये वाला तीन लिखेंगे, फिर गुणे का चिन्ह बनाएंगे, लास्ट में क्या गुणे पाँच लिख लेंगे। अब आप इनमें आपस में इनका क्या करेंगे, गुणा कर लेंगे। क्या करेंगे, गुणा कर लेंगे। जब दो का गुणा दो में करेंगे, दो दूना कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। चार का गुणा तीन में करेंगे, चार तीन बारह हो जाएगा। बारह का गुणा पाँच में करेंगे, बारह पंचे कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा। कितना हो जाएगा, साठ है। तब आप क्या करेंगे, पंद्रह और बीस का LCM क्या हो जाएगा, यहाँ पर लिख लीजिएगा, पंद्रह और बीस का LCM क्या है आपका साठ निकल कर आया है। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। इस तरह से क्या LCM दो संख्याओं का निकाला जाता है। एक सवाल और आप लोग समझ लीजिए, बड़े ही आसानी से आप सॉल्व कर लेंगे। चलिए अब आपको दूसरा सवाल बताता हूँ। आठ, बारह और तीस का क्या आपको LCM निकालना है। आपका दूसरा प्रश्न है, आठ और आपका क्या यहाँ पर आठ लिख लीजिएगा। इसके बाद आप बारह लिखेंगे, लास्ट में आपका क्या है तीस है। इनका आपको LCM निकालना है। तो मैं आपको बताया खड़ी पाई खींचेंगे, फिर आप इस तरह से एक पाई खींचेंगे। अब आपको क्या सबसे छोटी संख्या से भाग दीजिएगा। अगर यहाँ पर दो से हम भाग देंगे तो दो से आठ कट जाएगा, दो चौके कितना हो जाएगा आठ हो जाएगा। बारह में भाग देंगे दो से तो दो छंग कितना हो जाएगा बारह हो जाएगा। दो से तीस में भाग देंगे दो पंद्रह में कितना होता है तीस होता है। अब आप क्या करेंगे फिर दो से भाग देंगे, क्यों? क्योंकि चार भी कट जाएगा छः भी कट जाएगा। तो यहाँ पर दो से भाग देंगे दो दूना चार हो जाएगा, दो से छः में भाग देंगे दो तिहाई छः हो जाएगा, पंद्रह नहीं कटेगा तो उसको ठीक उसी प्रकार से लिख लेंगे। अब आप क्या करेंगे दो से भाग दीजिए फिर से, दो एक के दो हो जाएगा, तीन नहीं कटेगा उससे इसी तरह लिखिए, पंद्रह भी नहीं कटेगा उसको भी उसी तरह लिखिए। अब आप क्या करेंगे तीन से भाग देंगे, जब तीन से भाग देंगे यहाँ पर एक है तो उसको उसी तरह लिख लीजिएगा, तीन से तीन में भाग देंगे तो एक आ जाएगा, तीन से पंद्रह में भाग देंगे तीन पचे पंद्रह हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए पाँच से भाग देंगे तो पाँच आसानी से कट जाएगा, पाँच से भाग दे दीजिए, एक आया है तो एक लिखेंगे, यहाँ पर भी एक है, पाँच एक के कितना हो जाएगा पाँच हो जाएगा। अब देखिए नीचे एक एक आ चुका है, आपको सिर्फ इसी की ज़रूरत है तो आप लिख लीजिएगा। यहाँ पर कितना है दो है, फिर इसके बाद गुणे का चिन्ह बनाएंगे, ये वाला दो लिखेंगे, फिर गुणे का चिन्ह बनाएंगे, ये वाला दो लिखेंगे, फिर गुणे का चिन्ह बनाएंगे, ये वाला तीन लिखेंगे, फिर आप गुणे का चिन्ह बनाएंगे, लास्ट में पाँच है तो पाँच लिख लेंगे। अब इन्हीं का आप गुणा कर लीजिएगा, दो को दो, दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ त्रिक चौबीस हो जाएगा। चौबीस में पाँच से आप गुणा करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा पाँच चौके बीस, हाथ लागे दो, पाँच दो दस, एक बारह हो जाएगा, एक सौ बीस हो जाएगा। तो आप लिख लीजिएगा आठ बारह और तीस का LCM कितना है, आठ बारह और तीस का LCM आपका कितना निकल कर आया है एक सौ बीस। कितना, यही आपका क्या है LCM है एक सौ बीस। तो इस तरह से हम LCM निकालते हैं। अब आपसे अगर चार संख्या भी दी रही तो आप इसी तरह से लिखकर उसका भी LCM निकाल सकते हैं। अब मैं आपको आपका मासा निकालना सिखाता हूँ, यानी महत्तम समापवर्तक। अभी आपका देखिए अगला सवाल, इसमें आपको HCF निकालना है। HCF का पूरा नाम है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, हिंदी में इसी चीज को मासा बोलते हैं, महत्तम समापवर्तक। तो पहला देखिए इसको निकालने का दो तरीका है। पहला है आपका गुणनखंड विधि के द्वारा या तो मासा निकालिए या तो आप भाग विधि के द्वारा निकालिए। तो मैं आपको दोनों तरीका बताता हूँ, आप लोग वीडियो के अंत तक जरूर बने रहेंगे तभी आप सीख पाएंगे। पहला प्रश्न है जैसे पंद्रह और अठारह का क्या आपको मासा निकालना है, पंद्रह और क्या अठारह का मासा निकालना है। तब आप क्या करोगे, पहले मैं आपको गुणनखंड विधि के द्वारा बताता हूँ। गुणनखंड विधि में देखिए आपको क्या करना है, आपको पंद्रह का गुणनखंड निकालना है, इसके बाद अठारह का। जैसे देखिए जिन लोगों को नहीं निकालने आता है उन लोगों को भी मैं सिखा देता हूँ। यहाँ पर आप क्या इस तरह से पंद्रह लिखेंगे, जैसे आपने LCM निकालना था ठीक उसी प्रकार से भाग देंगे। तो इसमें किससे भाग देंगे कट जाएगा, तीन से भाग देंगे, तीन पचे कितना हो जाएगा पंद्रह हो जाएगा। अगर पाँच से भाग देंगे तो पाँच एक के पाँच हो जाएगा। अब आपको मालूम चल गया कि अगर मैं यहाँ पर क्या पंद्रह लिख दूँ तो इसे अगर मैं तोड़ कर लिखूंगा तो यही तीन गुणे पाँच लिखूंगा, तीन गुणे क्या पाँच।
तीन गुणे पाँच करेंगे, तीन पचे कितना होता है, पंद्रह होता है। उसी प्रकार यहाँ पर अठारह है तो अठारह लिखिएगा। इसके बाद अठारह को आपको तोड़कर लिखना है। क्या अठारह को आपको तोड़कर लिखना है, तो यहाँ पर आप अठारह का गुणनखंड इस प्रकार से निकाल लेंगे। आप किससे भाग देंगे, दो से। दो नवा कितना होता है, अठारह होता है। फिर आप तीन से भाग देंगे, तीन त्रिक का नौ होता है। फिर तीन से भाग देंगे, तीन एक के तीन होता है। तो इसका गुणनखंड क्या होगा, दो गुणे तीन गुणे तीन। तो यहाँ पर लिख लीजिएगा दो गुणे तीन गुणे क्या तीन। अब इसका क्या काम आप खत्म कर दीजिएगा। अब आपको क्या करना है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, अब आपको देखना है कि इसमें और इसमें क्या कॉमन है, यानी जो दोनों में होता है वही कॉमन होता है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर क्या है, तीन है और यहाँ पर भी क्या तीन है, लेकिन आपको दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर एक तीन है, यहाँ पर दो तीन है। तब आपको क्या करना है, यहाँ से देखिए ध्यान से समझिएगा, यहाँ वाला तीन और यहाँ वाला तीन क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर पाँच है लेकिन इसमें पाँच कहीं पर भी नहीं है, इसमें दो है लेकिन इसमें दो नहीं है। तब आप क्या करेंगे, जो दोनों में होता है उसी चीज़ को लिखा जाता है। तब आप कह देंगे कि पंद्रह और अठारह का मासा क्या होगा, मासा आपका क्या होगा, पंद्रह और अठारह का तीन होगा। जो दोनों में होगा वही चीज़ लिखा जाएगा। तो यहाँ पर लिख देंगे क्या होगा, तीन होगा। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ये रही बात आप गुणनखंड विधि के द्वारा आपने कैसे मासा निकाला। अब मैं आपको दूसरा सवाल भी गुणनखंड विधि के द्वारा बताऊंगा। इसी के बाद इन्हीं सवालों को क्या आपको भाग विधि के द्वारा भी बताऊंगा। दूसरा प्रश्न देखिए, सोलह चौबीस छत्तीस का आपको क्या मासा निकालना है। तो यहाँ पर दूसरा प्रश्न लिख देता हूँ, क्या है आपका, सोलह है, चौबीस है और क्या है, छत्तीस है। तब आप क्या करोगे, इस तरह से इसको लिख लोगे। यहाँ पर सोलह लिख लीजिएगा, यहाँ पर चौबीस लिख लीजिएगा, यहाँ पर छत्तीस इस तरह से लिख लेंगे आप। अब क्या करना है, सोलह का गुणनखंड आपको निकालना है। तो आप इस तरह से निकाल सकते हैं। सोलह का इस तरह से निकालेंगे, दो आठ कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, दो चौके कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, दो दूना चार हो जाएगा, दो एक के क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो कितनी बार दो है, एक दो तीन चार, चार बार दो है। तो यहाँ पर लिखेंगे दो गुणे दो, इसे मैं रफ कर देता हूँ। अब आपको मालूम चल गया है कि चार बार दो है। गुणे आप क्या दो करोगे, फिर आप गुणे दो कर लोगे। अब आप चौबीस का उसी तरह से निकाल लेंगे, क्या चौबीस का निकालेंगे, किससे भाग देंगे, दो बारह में क्या हो गया, चौबीस हो जाएगा। दो छंग आपका कितना होता है, बारह होता है। दो तिहाई आपका कितना होता है, छः होता है। लास्ट में आप तीन से भाग दे दीजिएगा। कितनी बार है, एक दो तीन बार दो है, तो यहाँ पर लिखिएगा दो गुणे दो गुणे दो। इसके बाद क्या है, लास्ट में तीन है, तो यहाँ पर आप गुणे तीन कर दीजिएगा। इसका भी काम हो चुका है। अब आप क्या करेंगे, छत्तीस का उसी तरह से निकाल लेंगे। यहाँ पर छत्तीस का जब आप निकालेंगे तो किससे भाग देंगे, दो से। दो अठारह में कितना होता है, छत्तीस होता है। दो नवा क्या होता है, अठारह होता है। तीन से भाग देंगे, तीन त्रिक्का नौ होता है, ये तीन है आपका। फिर तीन से भाग देंगे, तीन एक के तीन हो जाएगा। तो यहाँ पर दो कितनी बार है, दो बार है, तो यहाँ पर लिखिएगा दो गुणे दो।
तीन कितनी बार है, दो बार है, तो गुणे तीन गुणे आप तीन कर लीजिएगा। अब मैंने आपको क्या बताया था, मासा निकालते समय आपको देखना है कि इन तीनों में क्या कॉमन है, इन तीनों में आपको कॉमन खोजना है। तो यहाँ पर देखिए दो है, यहाँ पर भी दो है, तीनों में क्या है, दो है। अब देखिए यहाँ पर भी दो है, यहाँ पर भी दो है, यहाँ पर भी दो है, यानी ये भी क्या है, कॉमन है। जो तीनों में होता है वही चीज़ कॉमन होता है। अब आप देखिए यहाँ पर दो है, यहाँ पर दो है, लेकिन यहाँ पर दो नहीं है, तो हम क्या करेंगे, इसे कॉमन नहीं बनाएंगे, कॉमन वही होगा जो तीनों में होगा। अब यहाँ पर देखिए दो है, यहाँ पर क्या है, तीन है, यहाँ पर तीन है, कोई चीज़ कॉमन नहीं, कॉमन वही होगा जो तीनों में होगा। अब आप सोच रहे होंगे यहाँ पर तीन है, यहाँ पर तीन है, इन दोनों में तो है, लेकिन आप देखिए इस ऊपर वाले में तीन नहीं है, तो तीन तभी कॉमन बनेगा जो तीनों में चीज़ वो होगा। तो कॉमन आपका कितना बन चुका है, बस आपका यहाँ से एक दो ले लीजिएगा, जो कॉमन बनेगा उसी को लिखना है। यहाँ पर दो आपका एक कॉमन बना, फिर गुणे का चिन्ह बनाएंगे, एक कॉमन फिर से आपका दो बना था, गुणे दो कर देंगे। अब इन्हीं का गुणा कर लीजिएगा, दो गुणे दो क्या होता है, चार होता है। यही आपका चार क्या है, मासा है, क्या है, मासा है, यानी यह सी एफ। तो आप कहेंगे सोलह चौबीस छत्तीस का मासा कितना है, चार है। चार आपका क्या है जाएगा, इसी को इंग्लिश में एच सी एफ बोलते हैं। यही आपका क्या हो जाएगा, फाइनली आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से क्या गुणनखंड विधि के द्वारा मासा ज्ञात किया जाता है। अगर आपसे चाहे जितना भी बड़ा सवाल पूछे, अगर तरीका आप लोग सीख गए होंगे, वैसे प्रश्नों को भी आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। अब इसी चीज़ को मैं आपको भाग विधि के द्वारा बताता हूँ, जिसे आपको समझना बेहद ही आवश्यक है, तो आप लोग वीडियो जरूर देखिएगा। अब देखिए मैं आपको जो आपका मासा निकालना सिखाऊंगा यानी एच सी एफ, वो भाग विधि के द्वारा होगा। देखिए आपको एक ही वीडियो में सब कुछ बता रहे हैं, जो पूरा वीडियो देख रहा होगा लास्ट तक उसी को समझ में आया होगा। अब यहाँ पर देखिए पहला सवाल है आठ बारह सोलह को क्या आपको एच सी एफ निकालना है। तो यहाँ पर पहला प्रश्न लिख देता हूँ, क्या है, आठ बारह और आपका सोलह है। भाग विधि के द्वारा एच सी एफ आपको निकालना है। तब आप क्या करेंगे, सबसे पहले दो दो संख्या देखेंगे, आठ लिखा हुआ है, बारह लिखा हुआ है। आठ और बारह में सबसे बड़ी संख्या कौन है, बारह है, तो यहाँ पर आप बारह को लिखेंगे। अब आपको क्या करना है, इसी में बस भाग देना है, किससे, छोटी संख्या जो आठ है। तब आप क्या करेंगे, बारह में आठ से भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा, दो बार लेके जाएंगे तो ज़्यादा हो जाएगा, एक बार जाएगा, आठ एक के कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। अब यहाँ पर बारह में से आठ घटाएंगे कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। अब देखिए जब नीचे जीरो जीरो आ जाएगा तभी आपका आंसर सॉल्व सही माना जाएगा, लेकिन यहाँ पर अभी चार आया है। तब आप क्या करेंगे, फिर से इस तरह से भाग का चिन्ह बनाएंगे और इसमें क्या लिखेंगे, जिससे भाग दे रहे हैं वही चीज़ यहाँ पर लिख देंगे। अब आठ हो गया, अब चार से भाग दीजिए किसमें, आठ में, तो कितना बार जाएगा, दो बार, चार दूना कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। यहाँ पर देखिए आठ में से आठ घटाएंगे कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। लेकिन अभी भी आपका सवाल सॉल्व नहीं हुआ है, क्योंकि अभी आपने अगर आपसे पूछा होता मान लीजिए आठ और बारह का क्या एच सी एफ निकालिए, तब आपका आंसर क्या हो जाता, चार हो जाता।
लेकिन आपके प्रश्न में यहाँ पर एक सोलह दिया हुआ है, क्योंकि आपने चार से भाग दिया तो जीरो आ गया। जिस संख्या से भाग देने पर जीरो आ जाए वही आपका HCF हो जाता है। लेकिन ये तब आपका चार आंसर होता जब यहाँ पर सोलह नहीं होता। लेकिन आपके प्रश्न में एक और यहाँ पर सोलह है, आपने चार से भाग दिया जीरो आ गया, अभी आपका सोलह बचा हुआ है। अब आप क्या करेंगे, यहाँ पर इस तरह से सोलह लिखेंगे, इसमें किससे भाग देना पड़ेगा, जिस संख्या से आपने भाग दिया है जीरो आया है, इसी चार से अब आपको यहाँ पर भाग देना है। तो कितनी बार जाएगा, चार बार जाएगा। चार चौके कितना होता है, सोलह होता है। सोलह में से सोलह घटाएंगे क्या, जीरो आ जाएगा। अब देखिए जिस भी संख्या से भाग देने पर यहाँ पर जीरो आता है वही आपका HCF कहलाएगा। तो आपने चार से भाग दिया तो जीरो आया, यही चार आपका क्या हो जाएगा, HCF हो जाएगा। किसका, आठ, बारह और सोलह का HCF क्या होगा, चार होगा। इसी को हिंदी में क्या मासा बोलते हैं, महत्तम समापवर्तक। तो ये आपका पहला सवाल रहा। अब दूसरा सवाल बताता हूं, जिन लोगों को नहीं समझ में आया होगा उनको भी क्या क्लियर हो जाएगा। अब मैं आपको दूसरा सवाल बताता हूं। दूसरा सवाल है सोलह, चौबीस और छत्तीस का क्या आपको HCF निकालना है। क्या है, सोलह, चौबीस और आपका है छत्तीस। किसका भाग विधि के द्वारा HCF निकालना है। तो पहले आप दो संख्याएं देखिए, चौबीस और सोलह में कौन बड़ा है, चौबीस बड़ा है, तो चौबीस को यहाँ पर लिखेंगे। इसमें क्या करेंगे, छोटी संख्या सोलह से भाग दे देंगे। क्या करेंगे, भाग दे देंगे। कितनी बार जाएगा, अगर दो बार लेके जाऊं तो ज़्यादा हो जाएगा, तो एक ही बार हो जाएगा। सोलह एक के कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आपका कितना आएगा, चौबीस में से सोलह घटाएंगे कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा। कितना आ जाएगा, आठ आएगा। अब आप क्या करेंगे, नीचे जीरो नहीं आया है तो आप फिर से भाग का चिन्ह इस तरह से बनाएंगे और यहाँ पर जिससे भाग दे रहे थे सोलह उसको यहाँ पर लिख लेंगे। अब कितनी बार जाएगा, आठ दूना कितना हो जाएगा आपका, सोलह हो जाएगा। सोलह में से सोलह घटाएंगे जीरो आ गया। अभी आपका आंसर नहीं आया है, क्यों, क्योंकि अभी आपका छत्तीस बचा हुआ है। अब यहाँ पर हम क्या छत्तीस लिख लेंगे और छत्तीस में किससे भाग देंगे, जिस संख्या से भाग देने पर जीरो आया था, तो यहाँ पर आठ से भाग देंगे। कितनी बार जाएगा, आठ का आठ, आठ सोलह, आठ त्रिक चौबीस, आठ चौक बत्तीस, चार बार जाएगा। यहाँ पर चार लिखेंगे, आठ चौक कितना हो जाएगा, बत्तीस। छत्तीस में से बत्तीस घटाएंगे कितना आ जाएगा आपका, चार आ जाएगा। अभी देखिए नीचे जीरो नहीं आया तो फिर आप भाग का चिन्ह इस तरह से बनाएंगे। तो यहाँ पर कौन सी संख्या लिखेंगे जिससे हम भाग देते हैं, आठ, यहीं पर आठ लिख लेंगे। चार दूना कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। आठ में से आठ घटाएंगे जीरो आ गया। अब देखिए आपका कोई भी संख्या आगे नहीं है तो यही चार जो है जिस संख्या से भाग देने पर लास्ट में जीरो आता है वही आपका क्या हो जाएगा, HCF हो जाएगा। क्या, HCF. तो आपका सोलह, चौबीस और छत्तीस का HCF क्या होगा, चार होगा। HCF को ही क्या मासा बोलते हैं, तो चार आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो मैंने आपको बड़े ही बेहतरीन तरीके से आपको LCM और HCF निकालना सिखाया हूं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले टॉपिक के साथ अगले वीडियो में। तब तक आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।